दोस्तों हमसे जुणने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और प्लेस करें इस पेल बटन को जिससे आपको मारी सभी जानकारी सही समय पर सबसे पहले मिल सके जैमातादी दोस्तों आपका हमारी चैनल में हारदिक स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे पितर पक्ष के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि ये 24 सितमबर से शुरू हो चुका है और इस बार 9 अक्टूबर तक रहने वाला है इन ही दिनों में पितर दोश दूर करने के लिए बहुत सारी चीज़े की जाती हैं जिससे जीवन में परिवार में आ रही सभी मुसीबत खतम हो सकें सभी परिशानिया खतम हो सकें और आपके जीवन में परिवार में सुक समरिद्धी आपकी और आकरशित हो सकें जैसा कि हमने पहले भी बताया था कि पित्रदोश बहुत ही आमसा होता है और काफी लोगों की कुंडली में जीवन में देखा जाता है यह तब ही होता है जब घर में परिवार में किसी भी व्यक्ति का अगर शराद सही से नहीं हुआ है तो आने वाली जो जनरेशन होती है उन भी लोगों के जीवन में पित्रदोश होता है उनके जीवन में हमेशा ही कुछ ना कुछ मुसीबत या परिवार पर ऐसी परिशानिया आती रहती है जिसमें वह हमेशा ही लगातार आपस में ही लड़ते रहते हैं वाद विवाद करते रहते हैं और खुद ही एक दूसरे को देखकर जलने लगते हैं बलकि जिस व्यक्ति की कुंड़ी में पित्रदोश होता है ऐसे व्यक्ति को सफलता नहीं मिल पाती है और धन प्राप्ति के योग भी नहीं बन पाते हैं उसे हमेशा ही दूसरों पर निर्भर रहना पड़ता है पैसों के लिए और जो भी नया कारे क करने की वे कोशिश भी करता है नया बिजनस करने की नहीं नोकरी करने की तो उसमें भी उसे सफलता नहीं मिल पाती हैं और आए दिन नहीं नहीं मुसीबत खड़ी होती रहती हैं परिवार से जुड़ी हुई परेशानी और अपने कारे में सफलता ना मिल पाना यह सब पित जादा बढ़ जाता है कोई भी दवाई नहीं लग पाती है और नहीं जल्दी से यह भीमारिया ठीक हो पाती है इसलिए पित्रदोश दूर करने की सलाथ दी जाती है ताकि यह सभी समस्य खतम हो सकें काफी लोगों को पता नहीं होता है कि पित्रदोश होने के कारण किस प्रक करना चाहते हैं तो आपको हर साल पितर पक्ष में उनके लिए जरूर कुछ ना कुछ उपायक करते रहना चाहिए काफी लोग ऐसा सोचते हैं कि एक बार करा देने से उन्हें पूरी जिंदगी के लिए मुक्ती मिल जाती है लेकिन ऐसा नहीं होता है बलकि आपको हमेशा ही उ पसी बत नहीं आपाती हैं अब दोस्तों काफी उब हैं कि इसी से में और आफ्य जाथा अग they can one-र- foresee तो आपको ठीयान तखना है कि पितरबक्ष के दोर्रान आपको रोजाना ही सूरे को डेना चाहिए ऐसा करने से पितर दोश में बहुत ही जादा आराम मिलता है और आपको बहुत ही जादा साहता भी मिलती है आपके सभी कारे बनने लगते हैं और आपको धन प्राप्टी के भी नए-ने मार्ग मिलते हैं पितर पक्ष में ही सूरे को जल देने का बहुत ही अधिक महत्व माना जाता है बलकि इससे आपका सूरे ग्रह स्ट्रॉंग बनता है और आपको मान सम्मान की टापती होती है जो लोग सरकारी नोकरी की इच्छा रखते हैं उनको जरूर ही पितर पक्ष में सूरे को जल देना चाहिए इसके साथ ही दोस्तों जो उपाई आज हम आपको बताएंगे यगर आप वह भी करते हैं तो आपको पिंट दान या श्राद करने की जरूरत नहीं है बलकि आप अपने घर में ही इन चीजों को करकर इनका लाब उठा सकते हैं और पितर दोस्ते मुक्ति पा सकते हैं इस उपाई को करने के लिए दोस्तों आपको एक गाय के उपले की जरूरत है और एक मिट्टी के बरतन की जरूरत है मिट्टी का बरतन आप किसी भी प्रकार का ले सकते हैं जिस पर आप गाय का उपला रख कर जला सकें इसी प्रकार से आपको कोई भी मिट्टी का बरतन ले लेना है जिस पर आप गाय का उपला रख कर जला सकें और रोज सुभह आप उस मिट्टी के बरतन में उपला रख कर जला सकते हैं और उस उपले पर आप खी, गुड और घर का बना हुआ भोजन डाल सकते हैं यह आपको 5-5 बार करना है इस प्रकार या पूरा उपाय करना है आप इसको सही से समझे सबसे पहले आपको मिट्टी के बरतन में गाय का उपला रख कर जला देना है और सबसे पहले 5 बार घी और गुड से आपको उस उपले पर डालना है पाँच बार ही आपको डालना है घी और गुड मिक्स करकर पर इस मंतर का जाब करना है ओम नमो भगवते वासु देवाय नमा इस मंतर का चाप करते हुए ही आप घी और गुड पांच बार डालेंगे इसके बाद आपको पांच बार ही अपने घर का बना हुआ भोजन भी उस पर डालना है और उसी उपले की सहता से इन सभी चीजों को जलाना है और यही धूनी और यही धूप आपको अपने घर में करनी है इसके बाद दोस्तों आपको अपने हतेली में पानी लेकर इसे अपने अंगूठे से गिरा देना है ध्यान रखें दोस्तों आपको इस परकार अपनी हतेली में पानी डालना है और उसी प्रकार से आपको अपना हाथ मोड़ना है जिससे पानी की भूंद भूंद आपके अंगूठे से निकलनी चाहिए यह आपको अपने सीधे हाथ में ही करना है और यह पानी आपको जमीन पर छोड़ना है यह पानी आपके अंगुठे से ही निकलना चाहिए गिरना चाहिए जमीन पर इसी प्रकार से आपको अपना हाथ मोड़ना है इन्ही बातों का आपको ध्यान रखना है अगर इसी उपाय को आप लगातार रोज पितरपक्ष में करते हैं 9 अक्तूबर तक तो आपको अपने पि प्रकार से पूरा साल आपकी रक्षा होती है बलकि कोई भी मुसीबत अगर आप पर आने माली होती है तो पितर खुद पर ही इन मुसीबत को ले लेते हैं पर आपको कुछ भी नहीं होने देते तो जरूर दोस्तों इन उपाय को करकर अपने जीवन में लाब उठाए और करकर बेल बटन जरूर दबाएं जिससे आपको मारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले मिल सकें और आप कोई भी अपडेट मिस ना करें धन्यवाद दोस्तों